Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 की maths workbook chapter 14 smart charts. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। Pictographs. Rahul made a chapati chart after asking his friends. Rahul ने एक चपाती चार्ट बनाया अपने फ्रेंड से पूछने के बाद। तो देखिए कुछ इस तरह से चार्ट बनाया। Those who like maths, वो लोग जिन्हें maths पसंद है। Those who like English, जिन्हें English पसंद है। ठीक है। See the chapati chart and tell, आपको चपाती चार्ट देखना है और बताना है। How many children like maths, कितने बच्चे को maths पसंद है। तो 3/4 को। ठीक है, तो हम इसमें टिक लगाएंगे। तो देख सकते हैं आप मैथ कितने को पसंद है, 3/4 को। ठीक है, उसके बाद है how many children like English, तो English कितने को पसंद है, तो 1/4 को। इसमें टिक लगाएंगे तो 1/4 को English पसंद है। ठीक है, उसके बाद है if the number of children is 30 then tell the number of children. अगर, अ, नंबर ऑफ चिल्ड्रन 30 है तो आपको नंबर ऑफ चिल्ड्रन बताना है कि who like maths, who like English. ठीक है, तो आपको कुछ उस, उसी तरह से चपाती चार्ट इस तरह से बनाना है। तो देखिए यहाँ पर जो है ना नंबर ऑफ चिल्ड्रन 30 जो है ये आपका गलत दिया हुआ है। अगर कोई चीज़ होता, किसी क्वांटिटी अगर आपको, अ, मेज़र करना होता तो उसमें आप इस ये वाला जो 30 है वो हो सकता था, लेकिन यहाँ पे स्टूडेंट्स को, अ, स्टूडेंट्स का बताना है तो इसलिए 30 नहीं होगा। चाहे तो यहाँ पे 32 लिख सकते हैं आप या 28 लिख सकते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे 32 कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम इस तरह से बना लेंगे चपाती चार्ट। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैथ कितने को पसंद था, 3/4 को मैथ पसंद था, तो यहाँ पे हो जाएगा 24 और 1/4 को English पसंद था तो 8 हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, और 20 और 8 को आप अगर प्लस करते हैं, ऐड करेंगे तो 32 होगा। ठीक है, तो यानी कि 24 को maths पसंद है और 8 को English पसंद है। ठीक है, इस तरह से बनाएंगे। इसके बाद है some children were asked which of these games they like most, cricket, tennis, football. तो बच्चों से पूछा जा रहा है कि उन्हें कौन सा गेम ज़्यादा पसंद है, क्रिकेट, टेनिस या फुटबॉल। तो game they like, number of children. अब देखिए यहाँ पे है क्रिकेट तो 20 को पसंद है, टेनिस 10 को पसंद है, फुटबॉल 30 को पसंद है। तो यहाँ आपको बताना है टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन। तो टोटल क्या हो जाएगा, इसे हम ऐड कर देंगे तो हो जाएगा 60, यानी 60 बच्चे हैं जिन्हें कि ये सारे गेम्स, अ, पसंद है। ठीक है, अब यहाँ पे है क्वेश्चन कि find out from the table, आपको टेबल से पता करना है। चिल्ड्रन who like football, तो चिल्ड्रन जिन्हें कि फुटबॉल पसंद है, तो कितने को है, हाफ ऑफ द टोटल, तो टोटल का हाफ, तो टोटल कितना है, 60 है, तो हाफ 30 को पसंद है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे हाफ।
Children who like cricket, जो, जिन बच्चों को क्रिकेट पसंद है, तो कितने को है, तो one third of the total, ठीक है, यानी कि ट्वेंटी को पसंद है। उसके बाद है who, which game is most popular, कौन सा गेम मोस्ट पॉपुलर है, तो कौन सा है, तो क्रिकेट मोस्ट पॉपुलर है, ठीक है। इसके बाद इसी तरह से इसे हम बनाएंगे। उसके बाद है the graph shows fruit preferences among the kids. तो यहाँ पे देखिए आपका ग्राफ दिया गया है जो कि शो कर रहा है फ्रूट प्रीफरेंसेस को, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है from the pictograph answer the following questions. तो आपको पिक्टोग्राफ को देखना है, पिक्टोग्राफ से ही आपको क्वेश्चन आएंगे, उसका आपको आंसर देना है। तो which fruit is most popular, कौन सा फ्रूट मोस्ट पॉपुलर है, तो देखिए कौन सा है, तो मैंगो, मैंगो मोस्ट पॉपुलर है, ठीक है। तो हम इसमें जो है लिखेंगे mango. Which fruit is least popular, जो कम, बहुत कम को पसंद है, तो कौन सा पसंद है, एप्पल पसंद है, बहुत कम किसी को, ठीक है। ये देखिए एप्पल टेन को ही पसंद है। जैसे कि मैंगो देखिए कितने को पसंद था, थर्टी को, और एप्पल, एप्पल टेन को पसंद है। तो इसी तरह से आपको मोस्ट पॉपुलर और लीस्ट पॉपुलर बताना है, ठीक है। उसके बाद है how many children prefer cherry. अब कितने बच्चे जो है वो चेरी को प्रीफर कर रहे हैं, चेरी पसंद आ रहा है उनको। तो देखिए कितने को पसंद आ रहा है, ट्वेंटी फाइव चिल्ड्रंस को। चेरी है, चेरी कितने को, ट्वेंटी फाइव को पसंद आ रहा है, ठीक है। हम लिखेंगे यहाँ ट्वेंटी फाइव। इसके बाद है how many less children prefer apples to mango. अब देखिए कितने बच्चे को एप्पल यानी कि एप्पल पसंद आ रहा है, मैंगो के एप्पल कम पसंद आ रहा है, ठीक है, मैंगो, मैंगो के कंपेयर में। या आप इसे इस तरह से कह सकते हैं कि एप्पल के कंपेयर में मैंगो कितने को अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो ट्वेंटी चिल्ड्रंस को, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एप्पल कितने को पसंद है, टेन को, ठीक है, और एप्पल टेन को पसंद है और मैंगो थर्टी को पसंद है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, यानी कि ट्वेंटी को ज़्यादा, ट्वेंटी बच्चे को ज़्यादा अच्छा लग रहा है मैंगो, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी चिल्ड्रन, ठीक है। इसके बाद है what is the total number of children on whom the survey was conducted. अब देखिए यहाँ पे आपको total children, number of children बताना है जिन्हें uh, इस सर्वे में जिन्हें कि कंडक्टेड किया जा रहा है, जो सर्वे हो रहा है इसमें। तो इसे आप काउंट करके बता सकते हैं, यानी कि एटी फाइव स्टूडेंट्स हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए जैसे कि मैंगो थर्टी को पसंद है, ठीक है, उसके बाद मैंगो के बाद आपका हो गया ग्रेप्स। ग्रेप्स कितने को पसंद है? ट्वेंटी को है, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए ग्रेप्स के बाद है चेरी, चेरी ट्वेंटी फाइव को पसंद है, ठीक है। उसके बाद है एप्पल, एप्पल टेन को पसंद है। तो हम टोटल काउंट करेंगे तो टोटल कितना हो जाएगा आपका? एटी फाइव, यानी कि टोटल एटी फाइव बच्चे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे एटी फाइव स्टूडेंट्स लिखेंगे। इसके बाद है given below is a smart chart showing class fourth favourite extra curricular subject. अब देखिए यहाँ पे नीचे जो है ना आपको एक smart charts शो किया जा रहा है जो कि class 4 का है, ठीक है, जहाँ की एक्स्ट्रा फेवरेट उनका जो फेवरेट एक्स्ट्रा सर्कुलर सब्जेक्ट है उनका, ठीक है, वो दिया गया है। तो कुछ इस तरह से है, डांसिंग का कुछ इस तरह से बना हुआ है, सिंगिंग, आर्ट, वुड क्राफ्ट, तो ये सारे हैं। तो आप ये जो फेस देख रहे हैं, एक one face is equal to कितना हो गया? फाइव चिल्ड्रन, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो अब यहाँ पे देखिए use the pictograph to answer the following questions. अब आपको यूज़ करना है पिक्टोग्राफ का और आपको क्वेश्चन का आंसर देना है। तो how many children like dancing, तो कितने बच्चे को डांसिंग अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो फिफ्टीन चिल्ड्रन। तो देखिए फिफ्टीन चिल्ड्रन कैसे हो गया, तो यहाँ डांसिंग देखिए ये वन का कितना हो गया? फाइव, वन का मतलब है कि फाइव, तो थ्री है तो थ्री मीन्स कितना हो गया? फिफ्टीन, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे fifteen children. Which two extra curricular subjects are liked by the same number of students. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि ऐसा कौन, अ, कौन सा, अ, दो ऐस, ऐसा कौन सा एक्स्ट्रा सर्कुलर सब्जेक्ट है जो कि सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो देख सकते हैं आप कि कौन सा है, डांसिंग, डांसिंग में भी फिफ्टीन है, ठीक है, और कौन सा है वुड क्राफ्ट, वुड क्राफ्ट में भी फिफ्टीन है। तो ये दोनों सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे dancing and wood craft. How many more students prefer singing to art. तो इसमें पूछा जा रहा है कि कितने बच्चे सिंगिंग को पसंद कर रहे हैं आर्ट के कंपेयर में, ठीक है। तो देखिए टेन, टेन चिल्ड्रन होगा, ठीक है, टेन चिल्ड्रन। तो देखिए आर्ट और सिंगिंग, तो आर्ट में देखिए कितना है, टेन है, ठीक है, और सिंगिंग में कितना है, ट्वेंटी है, ठीक है, यानी कि टेन इसके कंपेयर में अगर हम देखते हैं तो टेन इस, अ, टेन स्टूडेंट को ज़्यादा अच्छा लग रहा है सिंगिंग, ठीक है, तो टेन चिल्ड्रन लिखेंगे। How many children like wood craft, तो कितने बच्चे को वुड क्राफ्ट अच्छा लग रहा है, तो फिफ्टीन चिल्ड्रन को, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्टीन चिल्ड्रन को, ठीक है। उसके बाद है Which extra curricular subject is the least popular. तो कौन सा एक्स्ट्रा सर्कुलर सब्जेक्ट है जो कि कम पॉपुलर है, सबसे कम पॉपुलर है, ठीक है। तो आर्ट हो जाएगा। आर्ट जो है वो सबसे कम चिल्ड्रन को अच्छा लग रहा है, ठीक है। टेन, टेन को ही अच्छा लग रहा है, तो हम लिखेंगे आर्ट। इसके बाद है draw a smart chart pictograph to represent the following information. तो आपको एक पिक्टोग्राफ smart chart आपको ड्रॉ करना है जो कि, अ, फॉलोइंग इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करता है। Use a, uh, relevant symbol to show the given information. तो आपको एक रेलिवेंट, अ, सिंबल देना है जो कि इस इंफॉर्मेशन को शो करेगा, ठीक है। तो जैसे है number of students in different sections of class 4। तो यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है जो कि डिफरेंट सेक्शन के हैं class 4 के। जैसे कि है सेक्शन ए में 36 स्टूडेंट हैं, सेक्शन बी में 32 है, सेक्शन सी में 24 स्टूडेंट्स हैं और सेक्शन डी में 40 स्टूडेंट्स हैं। तो इसका आपको एक पिक्टोग्राफ बनाना है यहाँ पे, जैसे कि आपने यहाँ पे देखा ऊपर में ये पिक्टोग्राफ बनाया हुआ है और आपको एक सिंबल का भी यूज़ करना है जैसे कि यहाँ पे हुआ है, तो आप कोई भी सिंबल रख सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो कुछ इसी तरह से आपको एक पिक्टोग्राफ बनाना है जिसमें कि आपको डिफरेंट सेक्शन को शो करना है class 4 के और स्टूडेंट्स को शो करना है, ठीक है। तो ये आप खुद बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद है beverage consumed on Anisha's birthday party by her guests. तो यहाँ पे देखिए अनिशा का बर्थडे पार्टी हो रहा है जिसमें कि जो, अ, ये सब आए हुए हैं, जो गेस्ट आए हुए हैं, ठीक है, तो उन्हें जो सर्व किया जा रहा है जूस, तो उसका आपको एक बनाना है पिक्टोग्राफ। जैसे कि टी, टी है 6, कॉफ़ी 8, जूस 10, कोक 20। तो ये सारे जो पार्टी में जो गेस्ट आए हुए हैं तो उनको जो सर्व किया जा रहा है, जैसे टी है तो टी कितने को सर्व किया जा रहा है, 6 को, कॉफ़ी 8 को, जूस 10 को और कोक 20 को। तो ये सारे आपको बनाना है, एक चार्ट बनाना है पिक्टोग्राफ उसी तरह से सेम प्रोसेस से, ठीक है। तो ये भी आप बना लेंगे। उसके बाद है look at the given graph. Given आपको ग्राफ को देखना है, ठीक है। This shows the number of students of class 4 absent in a week. अब देखिए यहाँ पे ये जो है ना ग्राफ शो करता है कि कितने स्टूडेंट्स class 4 के हैं जो कि, अ, एक सप्ताह में जो एब्सेंट हुए हैं, तो इसे शो कर रहा है। Answer the questions that follow. उसके बाद आपको आंसर देना है, ये नीचे जो लिखा हुआ है उसका। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि एक ग्राफ बना हुआ है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है इस साइड में और यहाँ पे है आपका डेज लिखा हुआ है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. तो ये सारे लिखे हुए हैं, ठीक है। अब देखिए how many students were absent on Thursday.
तो देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि कितने स्टूडेंट्स थर्सडे को एब्सेंट हुए थे। तो देखिए कितने एब्सेंट हुए थे, फाइव स्टूडेंट्स। यहाँ पे देख सकते हैं आप जो थर्सडे, यहाँ पे है थर्सडे, ठीक है। थर्सडे को कितने एब्सेंट हुए हैं, फाइव, ये है फाइव। तो हम यहाँ पे लिखेंगे five students. On which day was the attendance maximum, तो कौन सा डे, कौन सा दिन था जो कि अटेंडेंस जो है वो मैक्सिमम हुआ था, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादातर बच्चे आए थे, ठीक है। तो वेडनेसडे को आप देख सकते हैं, यानी कि जिस दिन सबसे कम एब्सेंट बच्चा हुआ था उस दिन ज़्यादा अटेंडेंस हुआ था, है ना, यानी कि वेडनेसडे को। तो हम यहाँ पे लिखेंगे Wednesday. On which day was the attendance minimum, कौन सा दिन मिनिमम अटेंडेंस हुआ था, तो मिनिमम हुआ था थर्सडे को, ठीक है, यानी कि थर्सडे को मिनिमम हुआ था अटेंडेंस, यानी कि ज़्यादातर बच्चे जो है एब्सेंट हो गए थे, ठीक है, यानी कि हम यहाँ पे लिखेंगे थर्सडे, थर्सडे को ज़्यादातर बच्चे एब्सेंट हो गए थे, इसीलिए अटेंडेंस मिनिमम हुआ, सबसे कम हुआ, ठीक है। तो इसी तरह से इसे बनाएंगे आप, जितने भी पिक्टोग्राफ आपको बनाना है ये सारे आप कुछ इसी प्रोसेस से बनाएंगे। और ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है, तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको जहां कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.